How to fix OnePlus 9R connection problem और इनवैलिड MMI code problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, एक रिलायंस जियो के मैसेज यहाँ पे जियो पे या फिर किसी भी सिम पे आपको ये प्रॉब्लम आ सकते हैं आपके वन प्लस के डिवाइस में। ठीक है, अगर आपको इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मैं आपको बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम किस वजह से आ रहा है, आपको ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है। यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है Connection Problem Or Invalid MMI Code। ठीक है, तो इसके पीछे में क्या रीज़न है, सॉल्यूशन क्या होगा, सब कुछ आपको इस वीडियो पे पता चल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पे दिए गए कंटेक्ट पर आप हमें कंटेक्ट भी कर सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कनेक्शन प्रॉब्लम, यानी कि आपके कनेक्शन पे प्रॉब्लम हुआ है और आपके जो कोड है वो इनवैलिड है। तो सबसे पहले तो हम कनेक्शन को यहाँ पे सुधारेंगे। ठीक है, कैसे? बस आपको जाना है सेटिंग, सिस्टम पर क्लिक करना है, रीसेट ऑप्शन पे, उसके बाद यहाँ पे, ठीक है, वाईफाई, मोबाइल एंड ब्लूटूथ। उसके बाद आपको यहाँ पे रीसेट पर क्लिक करना है। पहले आप अपने सिम को सेलेक्ट कीजिए, रीसेट पर क्लिक कीजिए, मोबाइल पासवर्ड देके अपने नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कीजिए। ठीक है, नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पे क्या करना है, ऊपर में जाना है, वाईफाई नेटवर्क ओपन कर लेना है, सिम कार्ड एंड नेटवर्क पे जाइए, उसके बाद प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप को स्विच कीजिए। ठीक है, यहाँ पे आपको स्विच करना है बिटवीन थ्री जी फोर जी के बीच में अपने नेटवर्क्स को। इससे क्या होगा, आपका नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा। ठीक है, तो आप ये कर सकते हैं। और उसके बाद हो सके तो आपने सिम को इजेक्ट और इंसर्ट कर लेना। एंड लास्ट में आपको क्या करना है, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर जाना है, सी ऑल ऐप्स पर जाइए और इस ऑप्शन को सर्च कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक करके इसको ओपन करना है, स्टोरेज पर जाना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करते हुए आपको डेटा इसका क्लियर कर देना है ओके करके। उसके बाद बैक कीजिए। बैक करने के बाद आपको आ जाना है स्क्रीन पे। हो सके तो मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए और जाके दोबारा से नंबर को रीडायल कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप कनेक्शन के इशू को फिक्स कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इनवैलिड MMI code आपको लिखा हुआ दिया, दिखाई दिया था, तो वो किस वजह से है? तो यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए आप कोई भी एक नंबर डायल कर रहे हैं, जो नंबर वैलिड ही नहीं है, तो वो दोस्तों यहाँ पे काम नहीं करेगा। यहाँ पे MMI code क्यों है? क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पर यूज़ किया है स्टार वन टू फोर हैश। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों हमने ये जो है यूज़ किया है, तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर हमें ये बता रहा है MMI code जो है वो इनवैलिड है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो नंबर आप डायल कर रहे हैं वो नंबर गलत है।
ठीक है। जो नंबर आप यहाँ पे डायल कर रहे हैं star one two four H, तो वो नंबर दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो आपको दोस्तों वो जो नंबर है सोच समझ के डायल करना है। जो नंबर आपको चाहिए, जैसे कि मान लीजिए star one two one H, तो आप इसको यहाँ पे ओके, तो ये काम नहीं कर रहे, ठीक है, आ, क्योंकि दोस्तों ये भी जियो के लिए इनवैलिड होगा। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी नंबर वैलिड है वही आपको डायल करना है। उसके लिए आप गूगल की मदद ले सकते हैं। अगर आपको कोई भी एम एम आई कोड पता नहीं है तो आप गूगल की मदद ले सकते हैं। गूगल में जाके ये पूछिए कि इसका, इसके लिए कौन सा एम एम आई कोड हमें चाहिए होगा, ठीक है, तो आपको वो मिल जाएगा। उसके बाद एम एम आई कोड के कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो एम एम आई कोड का जो इशू है वो बस आपको क्या करना है, नंबर को सही तरीके से प्लेस करना है। सही नंबर अगर आप ऐड करोगे तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगा, ठीक है। कनेक्शन का सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है, एम एम आई कोड का रीज़न मैंने आपको बता दिया है। तो आप आ, अभी जो आपका प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली सॉल्व होगा। उम्मीद करते दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.